और बहुत सारे बंदों के माइंड में ये भी डाउट चल रहा है। देखिए, टूरिस्ट वीज़ा जो होता है उस पर आप पूरे pakistan घूम सकते हो, लेकिन जो विजिट वीज़ा होता है, आईडी कार्ड, स्पॉन्सर लेटर, उसका इलेक्ट्रिसिटी बिल। तो कैसे जनाब, एक बार फिर से आपके चैनल में स्वागत करता हूं। जब मैं pakistan का टूर कर रहा था, बहुत सारे लोगों के मैसेजेस आ रहे थे। pakistan का टूर खत्म भी हुआ, बहुत सारे लोगों के मैसेजेस आ रहे थे कि भाई आपने pakistan ka visa kaise लिया। तो इस वीडियो में pakistan टूर के बारे में, इस टूर के एक्सपीरियंस के बारे में और pakistan के वीज़े के बारे में बात करूंगा। तो आपके सारे के सारे डाउट्स हैं जो क्लियर हो जाएंगे और आपको ये भी बताऊंगा कि आपको कब है जो pakistan में विजिट करना चाहिए। और देखिए, मैंने 2023 में जून में वीज़ा अप्लाई किया था। आपको दिल्ली एम्बेसी जाना है, वहां पे आपको वीज़ा अप्लाई करना है। लेकिन वीज़ा अप्लाई करने के लिए जो आपको डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, उसके लिए आपको अपना पासपोर्ट चाहिए। पासपोर्ट के साथ साथ आपको 5 फोटोग्राफ चाहिए। उसके बाद आपको एक अपना <clears throat> आधार कार्ड चाहिए। इन सब की कॉपीज चाहिए आपके पास और आपके पास आपका पासपोर्ट भी होना चाहिए। इसके साथ साथ जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है मैं आपको बताना चाहूँगा, आपको अगर pakistan जाना है, टूरिस्ट वीज़ा तो इंडियंस के लिए नहीं है, आप विजिट वीज़ा के लिए जा सकते हो या पिलग्रिम वीज़ा के लिए जा सकते हो। पिलग्रिम वीज़ा मैक्सिमम 6 लोगों को मिलता है, क्योंकि 6 की बहुत सारी जगहें हैं वहाँ पे और वो लोग जाते हैं वहाँ पे देखने के लिए, तो उनको पिलग्रिम वीज़ा मिलता है। पर उसके लिए मुझे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। लेकिन टूरिस्ट वीज़ा तो इंडियंस के लिए बिल्कुल भी नहीं है, विजिट वीज़ा पे आप लोग जा सकते हो। लेकिन अगर आप लोगों को विजिट वीज़ा चाहिए, उसके लिए आपको जो डॉक्यूमेंट्स पूरे के पूरे रिक्वायर्ड है वो मैं आपको बताना चाहूँगा। आपको एक स्पॉन्सर लेटर चाहिए। आपको pakistan में कोई ना कोई बंदा होना चाहिए जो आपको वीज़ा स्पॉन्सर करे, लाइक आपका रिलेटिव हो गया या आपका फ्रेंड हो गया। बहुत सारे लोगों के माइंड में डाउट था कि हमारा कोई भी रिलेटिव नहीं है pakistan में, तो हम कैसे जाएं pakistan में। देखिए, रिलेटिव ज़रूरी नहीं है, अगर आपका कोई बेस्ट फ्रेंड है तो आप उसको भी बोल सकते हैं, वो भी आपको वीज़ा है जो स्पॉन्सर कर सकता है। आ, वीज़ा नहीं, एक स्पॉन्सर लेटर भेजता है वो, एक डॉक्यूमेंट्स है, एक फॉर्मेलिटी है। कोर्ट पे जाके वो लेटर बनेगा, उसमें उसने लिखवाना है कि इस बंदे की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज मैं उठा रहा हूँ, इसका सारा खर्चा, इसका खाना, इसका पीना, अगर ये कोई प्रॉब्लम भी क्रिएट करता है तब भी वो बंदा आपका रिस्पॉन्सिबल होगा जो आपको स्पॉन्सर करता है। उसके साथ साथ एक इलेक्ट्रिसिटी बिल चाहिए उसी बंदे का, उसी बंदे के घर का, फिर उसके साथ साथ उसका आईडी कार्ड भी चाहिए। आईडी कार्ड, स्पॉन्सर लेटर, उसका इलेक्ट्रिसिटी बिल, आपका पासपोर्ट, 5 फोटोग्राफ्स और उसके साथ साथ आपका आधार कार्ड। ये चीजें आप लेके pakistan एम्बेसी जाएंगे। लेकिन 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 pakistan एम्बेसी जाने से पहले आपके पास एक और लेटर भी होना चाहिए।
जो होता है अपॉइंटमेंट लेटर। आप अपनी अपॉइंटमेंट ऑनलाइन बुक कर सकते हो, सीधा आपको pakistan एम्बेसी की साइट पे जाना है, वहाँ पे वीज़ा अप्लाई एक ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे आप जाएंगे तो आप अपॉइंटमेंट ले सकते हो। लेकिन याद रखिएगा आपको अपॉइंटमेंट 10 दिन या 15 दिन या 20 दिन की नहीं मिलने वाली है। अगर आप आज बढ़ते हो तो आपको डेढ़ महीने के बाद है जो डेट मिलेगी। अपॉइंटमेंट लेटर होगा जिसके ऊपर आपकी डेट मेंशन होगी, वही लेटर भी आप साथ रख के एम्बेसी चले जाइए। Pakistan एम्बेसी दिल्ली में जाइए, लोक कल्याण मार्ग नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है, वहां पे आप उतरिए। आप, आप फिर वहां से रिक्शा वगैरह कीजिए, बाई वॉक भी जा सकते हैं आप pakistan एम्बेसी की तरफ। pakistan एम्बेसी सुबह सुबह जाइए, जब आप लोग एंटर करेंगे वहां पे आपको एंट्री है जो अपॉइंटमेंट लेटर देख के ही होगी, लेकिन एंट्री करने से पहले आपको कुछ फॉर्म्स वगैरह भरवाने पड़ेंगे। एम्बेसी के बाहर ही कुछ बंदे होते हैं, ज्यादा पैसे नहीं लेते हैं। बहुत सारे लोगों के माइंड में ये भी डाउट था कि कितने पैसे लगते हैं pakistan visa को लेके, कोई तीस हजार बोल रहा था, कोई चालीस हजार बोल रहा था, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको सिर्फ और सिर्फ फाइव हंड्रेड देने हैं और बाहर जो फॉर्म भरते हैं वही लेंगे, अंदर आपको एम्बेसी में कोई भी एक रुपया है जो नहीं लेंगे। एम्बेसी एंट्री करेंगे, जब आपकी टर्न आएगी अपॉइंटमेंट लेटर के हिसाब से आपको बुलाया जाएगा, आपको पूछा जाएगा कि क्यों जाना चाहते हो pakistan, जिसने वीज़ा आपको स्पॉन्सर किया कौन आदमी है, क्या है, सारे सवाल जवाब होंगे वहां पे आपको। लेकिन आपको ऐसा फील होगा जैसे मैं कि मैं जून में फर्स्ट टाइम मैं गया था, मुझे भी ऐसा फील हो रहा था कि वीज़ा मिल जाएगा, मैं बहुत हैप्पी था। लेकिन बहुत सारे लेकिन अगर आपको कोई आपका फ्रेंड स्पॉन्सर करते हैं तो आप ये यकीन कीजिए कि आपको फर्स्ट टाइम है जो वीज़ा नहीं मिलेगा, आपको टाइम लग जाएगा। फिर उसके बाद वो ऐसा करेंगे कि आपके साथ यह सवाल जवाब करने के बाद, ये सब कुछ करने के बाद आपका पासपोर्ट है जो एम्बेसी में रख लिया जाएगा। फिर उसके बाद आपको बोला जाएगा कि दूसरे दिन आप आए, अपना पासपोर्ट है जो रिसीव करें। और जब आप पासपोर्ट रिसीव करने आएंगे तब आपको एम्बेसी के अंदर एंट्री नहीं मिलेगी, बाहर एक उनकी विंडो बनी हुई है, वहां से आपको पासपोर्ट है जो आपको वो वापस देते हैं। लेकिन वो जो पासपोर्ट वापस देते हैं, जिन बंदों का वीज़ा लग रहा होता है साथ में वीज़ा भी देते हैं, और जिनका नहीं लग रहा होता है उनको खाली देते हैं। जैसे कि मुझे फर्स्ट टाइम खाली वापस किया था, कह रहे थे कि इंक्वायरी, मेरी इंक्वायरी डाली थी उन्हें। जब इंक्वायरी होती है मीन्स जो बंदा मुझे वीज़ा स्पॉन्सर करता है, लाइक स्पॉन्सर लेटर भेजता है, उसके घर में बंदे जाते हैं, कौन है ये बंदा, क्यों आ रहा है, पूरी इंक्वायरी होती है, बहुत सारे क्वेश्चंस वगैरह वहां पे भी पूछे जाते हैं। तो इस Process को कम से कम तीन से चार महीने लग जाते हैं। मेरे को छः महीने लग गए थे, नहीं मैं खुद छः महीने के बाद गया था एक्चुअल में। तो जब मैंने जाके पता करा, मेरी इंक्वायरी है जो वापस आ चुकी थी, और जब मैं दोबारा गया वीज़ा लेने के लिए, वीज़ा अप्लाई किया मैंने। लेकिन एक चीज़ आप लोग ज़रूर ये याद रखें कि आपको कोई भी नहीं बताएगा कि आपकी इंक्वायरी है जो वापस pakistan एम्बेसी में आ चुकी है, आपको खुद जाके पता करना है। आप कम से कम तीन महीने घर बैठिए, तीन महीने के बाद जाइए और होपफुली आपकी इंक्वायरी है जो अच्छे तरीके से वापस वहां पे आ गई होगी तो आपको वीज़ा है जो मिल जाएगा। मैं छः महीने के बाद गया था, मेरी इंक्वायरी वापस आ गई हुई थी वहाँ पे। फिर उसके बाद मुझे उन्होंने फिर से पूछा अच्छे तरीके से कौन बंदा है, क्यों जा रहे हो, कौन है, कब जाना है, क्यों जाना है। ये क्वेश्चंस करने के बाद एक बार फिर से मेरा पासपोर्ट वहाँ पे रख लिया गया था। दूसरे दिन मुझे बुलाया, पहली बार जब मुझे बुलाया था, मेरा पासपोर्ट वापस मुझे इंक्वायरी के साथ दिया था, मीन्स बोल रहे थे कि आपकी इंक्वायरी है। लेकिन जब दूसरी बार मुझे बुलाया तो मुझे जो पासपोर्ट मिला वीज़ा के साथ मिला, मैं बहुत एक्साइटेड था तब। बाकी बहुत सारे लोगों का ये मानना था कि कितना खर्चा आता है आपको pakistan जाने का। वीज़े के लिए तो मैंने आपको बताया कि सिर्फ 500 लेते हैं, जो लोग बाहर बैठे होते हैं फॉर्म भरने का वही लेते हैं, बाकी आपको कोई भी पैसे हैं जो नहीं लगते हैं। उसके बाद अगर आप pakistan जाते हैं तो कितना खर्चा होता है, बहुत सारे लोगों ने मुझे पूछा था, तो मैं आपको बता देता हूँ कि मेरा खर्चा थर्टी से फोर्टी थाउजेंड हुआ था बस, वो भी ऐसे ही हुआ था, मेरी फैमिली थी वहाँ पे, वहाँ पे मेरा ज़्यादा खर्चा नहीं हुआ था, वही लोग मुझे आगे पीछे ले जा रहे थे। मेरा खर्चा बस यही जो चीज़ें वीज़े मैं खुद से लेके गया। तो आप लोग थर्टी से फोर्टी थाउजेंड या पच्चीस से तीस हज़ार अपने पास रख सकते हैं अगर आपको pakistan जाना है। और उसके बाद बेस्ट टाइम मैं आपको बता देता हूं कि pakistan में आपको कब विजिट करना चाहिए। देखिए, गर्मी में जाएंगे तो आप अच्छे तरीके से pakistan को एक्सप्लोर नहीं कर पाएंगे, सर्दी में भी जाएंगे तो pakistan को अच्छे तरीके से एक्सप्लोर है जो नहीं कर पाएंगे। तो मैं आपको यही बोलूँगा, अब मार्च में जाइए, फेब एंडिंग मार्च में जाइए या आप अक्टूबर में जाइए। मेरे हिसाब से यही दो मंथ्स बहुत अच्छे हैं। इन मंथ्स में जाएंगे तो आप pakistan को अच्छे तरीके से एक्सप्लोर करेंगे। और बहुत सारे बंदों के माइंड में ये भी डाउट चल रहा है, देखिए टूरिस्ट वीज़ा जो होता है उस पर आप पूरे pakistan घूम सकते हो, लेकिन जो विजिट वीज़ा होता है उस पर आपको एक ही डिस्ट्रिक्ट का वीज़ा मिलता है या आप तीन डिस्ट्रिक्ट्स वहाँ पे मेंशन करवा सकते हैं। लेकिन अगर आपको कहीं पे भी जाना होता है आपको रिपोर्ट करवानी पड़ती है पुलिस स्टेशन के मुझे यहाँ पे जाना है, आप लोगों को वो वहाँ पे अलो कर देते हैं। बस माइंड में ये बात रखिएगा कि आपका जो स्टेटस है अच्छा होना चाहिए, आपने कुछ भी ऐसा गलत काम नहीं करना है। बाकी pakistan के लोगों की मोहब्बत ऑसम, मुझे pakistan के लोगों ने बहुत प्यार किया, मैं उसके लिए रियली अप्रिशिएट करता हूँ। और आप लोगों को भी अप्रिशिएट करता हूँ कि आप लोगों ने भी मुझे बहुत प्यार दिया मेरी pakistan सीरीज को, और दिल से आप लोगों को एक बार थैंक्स कहना चाहूँगा। pakistan जाएं, बिना डर के जाएं। मैं ना तो डरा ना तो मुझे ऐसा कुछ फील हुआ भाई। अब इसका मतलब ये नहीं है कि मैं मुस्लिम हूँ तो pakistan की तारीफ कर रहा हूँ, भाई नहीं। मैंने जब pakistan में एंट्री किया था, इंडिया का झंडा लगा के साथ में किया था और मैंने कहा था कि मुझे मुझे फ़ख्र है कि मैं इंडियन हूँ। तो मैं अभी भी कहता हूँ मुझे फ़ख्र है कि मैं इंडियन हूँ, लेकिन pakistan की हॉस्पिटेबिलिटी देख के देख के मुझे बहुत अच्छा लगा, वो लोग बहुत प्यार करते हैं। आप लोग कभी भी pakistan जाना चाहें बिना डर के बिना खतरे के आप लोग वहाँ पे जा सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। लाहौर को मत मिस कीजिएगा, इस्लामाबाद को मत मिस कीजिएगा। बाकी मैं जिन जगहों पे गया हूँ मेरे हिसाब से लाहौर और इस्लामाबाद मुझे बेस्ट लगे। बाकी कहीं आगे पीछे जाऊंगा तो तब आपको बताऊंगा कि और आपको कहाँ पे विजिट करना चाहिए। और बाकी अगर आप लोगों को कोई भी क्यूरीज है, कोई भी क्वेश्चन है, आप लोगों को मुझे पूछना चाहते हो वीज़ा डाउट के बारे में, मेरा इंस्टाग्राम है सामने आपको दिख रहा है, जाइए फॉलो कीजिए, क्वेश्चन कीजिए और मैं आपको वीज़ा के रिलेटेड ज़रूर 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 रिप्लाई करूंगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much.